हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में careerbhai में। दोस्तों आज का टॉपिक जो है वो लगभग मैं कहता हूं कि हर एक ने कभी ना कभी अपने ज़िंदगी में एक्सपीरियंस किया होगा और सोचा होगा कि इससे कैसे निजात पाया जाए, और वो है how to deal with your toxic boss. यानी कि आपके अगर वरिष्ठ कोई अधिकारी हैं, आपके मैनेजर हैं, आपके बॉस हैं जो कि बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है, बहुत गंदे तरीके से आपसे पेश आते हैं, आपको बहुत गंदे तरीके से ट्रीट किया जाता है, आपको ऑलमोस्ट एज अ मशीन की तरह काम करवाया जाता है, और अगर काम में कोई भूल चूक होती है, कुछ खामी रह जाती है, तो बहुत गंदे तरीके से जो है वो आपको फायर भी किया जाता है, आपको तरह-तरह की बातें सुनाई जाती हैं। तो ऐसे में किस तरीके से ऐसे माहौल में आप सरवाइव करेंगे और ऐसे सिचुएशन में क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहली बात तो आपको ये समझना पड़ेगा कि कोई भी अगर टॉक्सिक मैनेजर हो, टॉक्सिक बॉसेस हो, तो ये बहुत बार पाया गया है कि उनकी पर्सनल लाइफ जो है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब होती है। उनके अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा उनके खुद के प्रॉब्लम्स चल रहे होते हैं, वो फिर फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, फैमिली प्रॉब्लम्स हो सकती है, पारिवारिक कलेश हो सकते हैं, जिन सभी का खामियाजा जो है वो कंपनी के अंदर के लोगों को भुगतना पड़ता है। उनका पूरा गुस्सा जो है वो निकालने का साधन उनके लिए जो है वो कंपनी के एम्प्लॉयज़ बन जाते हैं और छोटी-छोटी बात पर वो लोग गुस्सा करते हैं, बहुत गलत-सलत चीज़ें बोलने लगते हैं। तो कई बार होता ये है कि ये पर्सनल सारी जो उनकी बातें होती हैं वो यहाँ पर निकल रही है। So try to be compassionate. उनसे अगर थोड़ी सी प्यार से बात कर ली जाए, थोड़े से और ज़्यादा तमीज़ से बात कर ली जाए, तो हो सकता है कि वो काफ़ी ज़्यादा टेम डाउन हो जाए। हालांकि ये गारंटी नहीं दी जा सकती है कि इससे वो टेम डाउन हो ही जाएंगे और बिल्कुल आपका जो है वो वर्किंग एनवायरनमेंट एकदम पॉजिटिव हो जाएगा, लेकिन हाँ हो सकता है कि उससे वो आपको थोड़ी सी कम तकलीफ़ दे, क्योंकि आप उनसे अच्छे से बात कर रहे हैं, आप उनको रिस्पेक्ट दे रहे हैं। लेकिन इसमें भी आपको एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, भले ही आप उनसे अच्छी बात करें, उनको रिस्पेक्ट दें, लेकिन एक लाइन ज़रूर होनी चाहिए जो कि किसी को क्रॉस करने की कोई अनुमति नहीं है, किसी को वो क्रॉस करने का कोई हक नहीं है। और वो लाइन ये है कि कोई भी अगर काम ठीक तरीके से नहीं हो रहा है, इसकी वजह से चार लोगों में आपके ऊपर चिल्ला रहा है, आपको गालियाँ दे रहा है, या यहाँ पर जो है वो आपके घर वालों को भला बुरा कहा जा रहा है, या आपके अपब्रिंगिंग को भला बुरा कहा जा रहा है, या आपको किसी और चीज़ के ऊपर से बोला जा रहा है, आपके कास्ट, आपके रिलीजन, इस सभी के ऊपर से बोला जा रहा है, तो इसको टॉलरेट बिल्कुल नहीं करना चाहिए। There should be a line. वो आपको आपके काम के ऊपर से कुछ बोले, भले ही वो आपको ये बोले कि you are useless in this work, या you are incapable to do this work, you are very slow, यहाँ तक ठीक है। लेकिन अगर वो कहीं पर्सनल होने लगे तो इसका जवाब ज़रूर देना चाहिए। इसको भी आप पोलाइटली बोल सकते हैं। अगर वो बदतमीज़ी से बात कर रहे हैं तो आप पोलाइटली उनको बोल सकते हैं, और बेसिकली आपको सामने ये रखना चाहिए कि भाई आप जो बातें कर रहे हैं उससे मेरी प्रोडक्टिविटी के ऊपर जो है वो ख़राब असर हो रहा है। मुझे नहीं लगता है कि ये वे से जो है वो हम सक्सीड कर पाएंगे। मुझे नहीं लगता है कि आपका जो ये अप्रोच है इससे हम हमारे प्रोजेक्ट को तेज़ी से ख़त्म कर पाएंगे, और आपका जो ये बोलना है ये मुझे बहुत बॉदर कर रहा है, जिसकी वजह से मेरे काम में एफिशिएंसी पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है, मेरी प्रोडक्टिविटी पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है। क्योंकि अक्सर ये देखा गया है कि जो टॉक्सिक बॉसेस होते हैं उनको अपने टीम के काम से लेकर के, उनके टारगेट से लेकर के, गोल से लेकर के बड़ा लगाव होता है। तो उनको ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि उनकी बात करने से आपको इमोशनल कितना बड़ा टर्मॉइल झेलना पड़ रहा है, या आप मानसिक तौर पर कितने ज़्यादा जो है वो नीचे धंस रहे हैं और उसका क्या इफ़ेक्ट हो रहा है। They are least bothered about it, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन जब आप इस बात को आपके काम के साथ जोड़ते हैं, आपके गोल के साथ जोड़ते हैं, तब वो वहाँ पर जो है वो जाग जाता है कि भाई हमारी बातों से कहीं काम ना बिगड़ जाए। क्योंकि कई बार ये टॉक्सिक बॉसेस जो हैं वो अपने एम्प्लॉयज़ को गधा मजदूरी करवा करके, हर तरीके की चीज़ें बुलवा करके जो है वो उनसे हर एक बूंद निचोड़ना चाहते हैं और उनके जो हायर अथॉरिटीज़ हैं उनकी नज़रों में उठना चाहते हैं। उसके लिए ये लोग कुछ भी कर सकते हैं। तो उनके ऊपर उन्हीं का दाव खेलना चाहिए कि उनका हर एक कदम जो है वो अगर टारगेट से रिलेटेड है, नो मैटर कि एम्प्लॉय को क्या तकलीफ हो रही है, तो फिर उनको इसी का डर बिठा दीजिए आप कि आप अगर इस तरीके की बातें करेंगे तो टारगेट कंप्लीट नहीं हो पाएगा। हाँ, हो सकता है कि इससे वो आपको भी धमकी दे कि फिर आपको जो है वो फायर कर दिया जाएगा, ये कर दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा, फलाना ढिकाना। लेकिन वैसे भी बात यह है कि ऐसे टॉक्सिक एनवायरनमेंट में अगर आप रह रहे हैं तो ये फायर होने से भी ज़्यादा बुरा है, क्योंकि ये साइंटिफिकली प्रूव हो चुका है कि जो लोग बहुत ज़्यादा प्रेशर के अंडर काम करते हैं, जिनके ऊपर कंटिन्यूअसली कोई आदमी बुली कर रहा है, कोई आदमी भला बुरा कह रहा है, इन लोगों की मानसिक स्थिति जो है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं रहती है, बहुत बुरी हो जाती है। ऐसे लोगों में सुसाइडल टेंडेंसीज भी आ जाती है, डिप्रेशन तक आ सकता है, यहाँ तक कि हार्ट अटैक का खतरा भी बढ़ सकता है।
तो फायर होना मैं समझ सकता हूँ कि आप वहाँ से एक्चुअली एस्केप कर रहे हैं, क्योंकि अगर वहीं पर आप उससे कहीं ना कहीं अक्लेमेटाइज होने की कोशिश कर रहे हैं या अपने सारे जो कुछ भी इंसल्ट्स हो रहे हैं उनको झेलते जा रहे हैं, तो ये आपके लिए ही अच्छा नहीं है। तो आप जो चीज़ें गलत, बहुत गलत जा रही हैं उनके बारे में सीधे तौर पर उनसे कह दीजिएगा। दूसरी बात यह है कि कुछ छोटी-छोटी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि बॉदर ज़रूर करती हैं। इस बात को मैं ज़रूर मान सकता हूं, क्योंकि मैं खुद कुछ सालों पहले ऐसे कंपनी में काम करता था जहां पर आ, हमारे जो बॉस थे वो बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक थे, जिनको केवल और केवल एम्प्लॉय को फायर करने में ही जो है वो विश्वास रखा जाता था उनके द्वारा, और उसकी वजह से जो है वो मेरी खुद की भी मानसिक स्थिति जो है वो बहुत बुरी हो गई थी। तो इसकी वजह से जो छोटी-छोटी बातें होती हैं उनको छोड़ना सीखिए, वरना ये आपके मन में घर कर जाएंगी और ये आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ देगा। उनको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और कोई अगर बड़ी चीज़ हो जाए तो वो अपने मन में उबलते ना रहने दे, अपने परिवार वालों से उससे बात करें, या आपका कोई भरोसेमंद कोलीग है जिससे आपकी अच्छी दोस्ती है, जिसके ऊपर आप भरोसा कर सकते हैं, उससे इसके बारे में बात करें, अपने दोस्तों के साथ इसके बारे में बात करें, ताकि आपको उस पूरे सिचुएशन के ऊपर जो है वो एक अलग पर्सपेक्टिव मिल सकता है। हो सकता है कि जितनी सिचुएशन आप ख़राब समझ रहे हैं उतनी सिचुएशन ख़राब ना हो, या उसका कोई सोल्यूशन जो है वो सिंपल हो, लेकिन आप उस वक्त बहुत ज़्यादा भावनाओं से घिरे हैं जिसकी वजह से आपको क्लियरली दिख नहीं रहा हो। तो इसकी वजह से बाकी लोगों का यहाँ पर जो है वो एडवाइस लेना ज़रूर अच्छी बात है, इसमें कोई कमज़ोरी की बात नहीं है। और एक चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ इस परिप्रेक्ष्य में वो ये है कि वहाँ से निकलना ही आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब मैं ये जानता हूँ कि ये कोई बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकली जो है वो फिजिएबल चीज़ नहीं लगती होगी कि भाई क्या बोल रहा है ये, थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो रहा है तो कंपनी ही छोड़ दे, वो जॉब ही छोड़ दे। तो मैं कहता हूँ कि मैं जानता हूँ कि ये उतना ज़्यादा आसान नहीं है नया जॉब पाना। हो सकता है कि आपको ये भी डर हो कि भले ही यहाँ पर गंदा मुझे जो है वो ट्रीट किया जा रहा है, लेकिन पैसे मिल रहे हैं, अगर मैंने ये ये जॉब छोड़ दिया तो फिर मेरा घर कैसे चलेगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि ये जॉब जो है वो आपको पैसा ज़रूर दे रहा है, लेकिन अगर आपको ये फिज़िकली बहुत अफेक्ट कर रहा है, आपकी मेंटल हेल्थ पर बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है, इसकी वजह से आपके परिवार के साथ रिश्ते ख़राब हो रहे हैं, तो ये आगे चल करके और ज़्यादा आपकी पूरी ज़िंदगी को तबाह करेगा। कुछ चंद रुपयों के लिए जो है वो आप आपकी ज़िंदगी तबाह नहीं कर सकते हैं। और एक चीज़ आपको सामने रखनी पड़ेगी कि आप इतने भी ज़्यादा यूज़लेस नहीं हैं। अगर आपको ये जॉब मिल सकता है तो आपको दूसरा जॉब भी मिल सकता है।
आपको ज़रूरत नहीं है कि ये सारी चीज़ें जो है उससे आपको सफ़र करना चाहिए। कई लोग यहाँ पर ये भी करते हुए पाए गए हैं कि वो जैसे जैसे बॉस उनको दबाते जाते हैं या कुछ चीज़ें बोलते जाते हैं, उनको ब्लेम करते जाते हैं, वो लोग खुद भी अपने ऊपर ब्लेम डालना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से इन लोगों का सेल्फ एस्टीम बहुत ज़्यादा नीचे गिर जाता है। हर एक छोटी मोटी चीज़ में चाहे वो गलती ना भी हो, वो अपने आप को दोषी ठहराते हैं और इसकी वजह से जो है वो फिर मैं कहता हूँ कि आप ही की पर्सनालिटी बहुत ख़राब।